हाँ तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता ही है, आज से इंडिया का त्यौहार शुरू होने जा रहा है आईपीएल 2022। और फ्रेंड्स, आईपीएल 2022 का जो पहला ही मुकाबला है वो काफ़ी कमाल का मुकाबला है CSK versus Kolkata Knight Rider के बीच में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल पर देख लिया होगा कि इस वीडियो में हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग प्लेयर के बारे में, ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन के बारे में कि किस तरह की कॉम्बिनेशन आप बना सकते हो अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो तो। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि जो स्मॉल लीग का हमारा वीडियो था उसमें हमने पूरी डिटेल कवर की थी, जैसा कि Money Guruji special fact head to head. तो इस वीडियो में हम इतनी सारी इन्फॉर्मेशन की बात नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। इस वीडियो में हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग प्लेयर के बारे में, वो मैं आपको डायरेक्टली लेकर, लेकर चलूंगा ऐप पर, वहां पर मैं एक एक चीज़ आपको बताने वाला हूं। उससे पहले पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, जैसा कि आप सभी जानते हो हमारा जो टेलीग्राम है वो मनी गुरुजी नाम से टेलीग्राम है, टेलीग्राम पर जरूर से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, ध्यान रखना फ्रेंड्स, टेलीग्राम ओनली लिंक से ज्वाइन करना है जो कि मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए। और फ्रेंड्स, आज जो मैं ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ फैन टू प्ले ऐप पर, तो उसकी लिंक भी मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। बीस हज़ार रुपये का गिव अवे चल रहा है वहाँ पर। जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करोगे CSK versus KKR team पर जाओगे, मतलब जो जैसे ही आप ऑप्शन पर जाओगे आपको सामने ही बीस हज़ार रुपये का गिव अवे देखने को मिलेगा। तो जल्दी से बिल्कुल फ्री में आपको खेलने को मिल रहा है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो फैन टू प्ले भी डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मैच इन्फॉर्मेशन के बारे में। आइए जो मुकाबला खेला जाएगा वो छब्बीस मार्च यानी कि आज शाम को साढ़े सात बजे से खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर। अब फ्रेंड्स, छोटी सी, जैसा कि मैं ओनली इंपॉर्टेंट अपडेट इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, वानखेड़े स्टेडियम जो है यहाँ की जो बाउंड्रीज है वो बहुत ही ज़्यादा छोटी है। यहाँ पर बहुत मतलब बहुत बहुत बार देखा गया है कि हाई स्कोर यहाँ पर बनता है, काफ़ी लंबे चौके छक्के यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और आज की जो दोनों ही टीमें हैं उनमें पावर हिटर की कमी नहीं है। जैसा कि अगर मैं बात करूँ, आप देखोगे पहले हम प्लेइंग इलेवन की बात करेंगे तो आप देखोगे सीएसके टीम से अगर मैं बात करूं तो ऋतुराज गायकवाड़ है, डियोन कनवे है, रॉबिन उथप्पा है, अंबाती रायडू है, एम एस धोनी है। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से शिवम दुबे। शिवम दुबे आज के मैच में आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। क्यों बन सकते हैं उसका रीज़न ये कि जब पूरी टीम नहीं चलती है तो शिवम दुबे ऐसे अकेले प्लेयर होते हैं जो कि गेंदबाजी भी करते हैं और जब ये गेंदबाजी करने आते हैं तो इन्हें विकेट, इनका किस्मत इतनी अच्छी, लक इनका इतना अच्छा है कि इन्हें विकेट भी मिल जाते हैं। और साथ ही साथ इनका जो टॉप ऑर्डर है इतना ज़्यादा मजबूत हमें नजर आता नहीं है, मतलब कह सकते हैं कि जल्दी विकेट सीएसके की टीम के गिर सकते हैं। अगर हम बात करें ऋतुराज गायकवाड़ की, इनकी फॉर्म अच्छी चल रही है लेकिन ये भी इंजरी से जूझ रहे हैं, तो क्या ये बड़े स्कोर में तब्दील कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। हालांकि फ्रेंड, जब ग्राउंड बल्लेबाजी अनुकूल होता है तो कोई भी प्लेयर हो वो रन बना ही लेता है, लेकिन फिर भी आप देखोगे सीएसके का जो टॉप ऑर्डर है इतना ज़्यादा, मतलब एक्सपीरियंस तो बहुत ज़्यादा है लेकिन इतनी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आ रहा है। तो कहीं ना कहीं जो हाई चांस है आज के मैच में रन बनाने के, आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो एम एस धोनी और शिवम दुबे आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज के मैच में हो सकते हैं, इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। फिर हम बात करें रविंद्र जडेजा है, ड्वाइन ब्रावो है, महेश तीक्षणा। फिर यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर चेंजेस देखने को मिल सकता है अगर टीम पेसर बढ़ाना चाहेगी, क्योंकि मुंबई का वानखेड़े स्टेडियम पर ग्राउंड है तो पेसर टीम ले ज़्यादा लेना चाहेगी कंपेरिजन टू स्पिनर। लेकिन ध्यान रखना महेश तीक्षणा बहुत अच्छे गेंदबाज है और रिसेंटली इनकी फॉर्म बहुत अच्छी चल रही है। तो हो सकता है एडम मिल्ने या क्रिस जॉर्डन दोनों खेलेंगे तो महेश तीक्षणा नहीं खेलेंगे, या एडम मिल्ने या महेश तीक्षणा दोनों दोनों खेल सकते हैं, तो ये कॉम्बिनेशन भी टीम उतार सकती है आज के मैच में। फिर तुषार दास दे, देश पांडे, तो सीएसके की जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। फिर हम बात कर ले कोलकाता नाइट राइडर की टीम से, तो भैया कोलकाता नाइट राइडर की टीम के जो पहले ही खिलाड़ी आपको देखने को मिल रहे हैं वो काफी कमाल के प्लेयर वेंकटेश अय्यर। अब वेंकटेश अय्यर जैसा कि जो ग्राउंड है पूरी तरह से बल्लेबाजी के अनुकूल विकेट है, तो यहाँ पर अच्छे स्कोर में तब्दील कर सकते हैं एज ए ओपनर अगर आज के मैच में खेलते हैं तो। हालांकि हाई चांस तो यही है कि ओपनिंग करेंगे, लेकिन इनका प्लस पॉइंट ये है कि ये गेंदबाजी भी करते हो, जब टी ट्वेंटी के मुकाबले होते हैं तो इनके गेंदबाजी करने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, और जब भी ये गेंदबाजी करते हैं इनको भी विकेट मिल जाते हैं और लास्ट सीजन इनका काफ़ी कमाल का रहा है। अब फ्रेंड इनके साथ ओपनिंग कौन करेगा, सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन ये है कि वेंकटेश अय्यर जो है लेफ्ट आर्म बल्लेबाज है, लेकिन इनके सामने क्या सुनील नारायण को टीम उतारना चाहेगी, क्या ओपनिंग सुनील नारायण से कराएगी, अगर दोनों ही लेफ्ट हैंड को उतारेगी तो ये कॉम्बिनेशन थोड़ा सा बिगड़ जाएगा। तो हो सकता है अजिंक्य रहाणे इसमें ओपनिंग कर सकते हैं, क्योंकि नीतीश राणा भी लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, तो पॉसिबिलिटी ये है कि अजिंक्य रहाणे को टीम ओपनिंग करवा सकती है वेंकटेश अय्यर के साथ में। इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। हालांकि हम बात करें प्रोबेबल इलेवन की, वेंकटेश अय्यर है, नीतीश राणा है, श्रेयस अय्यर है, Ajinkya Rahane, Sam Billings, Andre Russell, Sunil Narine, Tim Southee fifty fifty chance है, हालांकि टीम साउथी के खेलने के, लेकिन लग रहा है खेल सकते हैं। फिर उमेश यादव, शिवम मावी और वरुण चक्रवर्ती, तो दोनों ही टीमों की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है कुछ इस प्रकार रह सकते हैं। फ्रेंड्स याद दिला देता हूँ, आप जो हमारे वीडियो देख रहे हो हमारे बैकअप चैनल पर देख रहे हो, हमारे जो ऑफिशियल चैनल है वो मनी गुरुजी के नाम से, टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको जो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। और जो गिव अवे बताया मैंने आपको बीस हज़ार रुपये गिव अवे चल रहा है, तो फैन टू प्ले भी डाउनलोड करना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। देख लेते हैं मेरी ग्रैंड लीग की टीम। तो फ्रेंड्स अब बात करने वाले हैं ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन के बारे में। उससे पहले फिर से याद दिला देता हूँ कि फैन टू प्ले जो है उसकी लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बीस हज़ार रुपये गिव अवे चल रहा है, बिल्कुल फ्री में खेलिए, कहीं भी एक रुपया देने की जरूरत नहीं, बिल्कुल फ्री में खेलकर आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। टेलीग्राम हमारा मनी गुरुजी के नाम से, वीडियो आप हमारे बैकअप चैनल पर देख रहे हो, इस बात को ध्यान रखना। तो डायरेक्टली आपको जो लिंक दी गई है उसी से हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है, वहाँ पर भी मैं अपडेट करूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम। हालांकि स्मॉल लीग की टीम तो आपको मिलेगी ही वहाँ पर। बात कर लेते हैं, यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो मैंने टीम बनाई है वो थोड़ी सी सीएसके को फेवर करते हुए बनाई है, क्योंकि क्रिस जॉर्डन बहुत कमाल के गेंदबाज है। अगर ये नहीं खेलेंगे तो महेश तीक्षणा खेलेंगे, तो महेश तीक्षणा को ले लेंगे यहाँ पर। फिर Adam Milne, Dwayne Bravo, Ravindra Jadeja, चार मेन गेंदबाजों को मैंने अपनी टीम में लिया है। शिवम दुबे को, को लेने का मेरा एक ही रीज़न था कि ये गेंदबाजी इस मैच में कर सकते हैं और साथ ही साथ बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्योंकि इनके बल्लेबाजी आने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि जो टॉप ऑर्डर है इतना ज़्यादा अच्छा नज़र नहीं आ रहा है सीएसके का। हालांकि प्लेयर अच्छे हैं लेकिन कहीं इतनी ज़्यादा कंसिस्टेंसी नहीं है। फिर हम देखेंगे डियोन करवे, ऋतुराज गायकवाड़, दोनों ही ओपनर को मैंने अपनी टीम में जगह दी है, तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन मुझे नजर आ रहा है। एक कॉम्बिनेशन आप ये बना सकते हो। अब आप देखोगे मैंने आंद्रे रसेल और वेंकटेश अय्यर को कैप्टन वाइस कैप्टन क्यों बनाया, इसका क्या रीज़न है? इसका रीज़न फ्रेंड्स यही है कि दोनों ही बल्लेबाजी के साथ में अगर इनका आप मान के चलिए अगर इनकी गेंदबाजी चलती है सीएसके की तो जाहिर सी बात है जो टॉप ऑर्डर है केकेआर का वो जल्दी आउट होगा और टॉप ऑर्डर का कोई भी बल्लेबाज मेरी टीम में आप देखोगे नजर नहीं आ रहा है। हालांकि वेंकटेश अय्यर है, वेंकटेश अय्यर को क्यों लिया, क्योंकि इनका जो प्लस पॉइंट है वो गेंदबाजी भी है। तो यहाँ पर मैंने वेंकटेश अय्यर को ड्रॉप करने का मैं रिस्क नहीं लूंगा, ना ही मैं आंद्रे रसेल को ड्रॉप करने का, क्योंकि दोनों ही गेंदबाजी के साथ बल्लेबाजी बहुत कमाल की करते हैं। अब आप देखोगे सैम बिलिंग को मैंने क्यों लिया, क्योंकि टॉप ऑर्डर गिरेगा तो सैम बिलिंग बल्लेबाजी करने आएंगे। और काफ़ी बार हमने ये नोटिस किया है कि जब टॉप ऑर्डर गिरता है तो जो मिडिल ऑर्डर होता है वो काफ़ी अच्छा अच्छे रन बनाते हैं। तो नीतीश राणा अगर ओपनिंग नहीं करते तो नीतीश राणा और सैम बिलिंग काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अपनी टीम के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन मैं इस मैच में रखूँगा आंद्रे रसेल और वाइस वेंकटेश अय्यर को, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो पॉइंट ये देकर जाएंगे, चाहे बल्लेबाजी से हो चाहे ये गेंदबाजी से हो। तो एक कॉम्बिनेशन तो हमारा ये बन जाएगा। अब सेकंड कॉम्बिनेशन हमारा क्या बनेगा, तो देखोगे फ्रेंड्स सेकंड जो कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल रहा है वो थोड़ा सा केकेआर को फेवर करते हुए बनाया गया है। Tim Southee, Shivam Mavi, Andre Russell, Venkatesh Iyer, चार पेसर हो गए टीम में, हालांकि पेसर ही कहूँगा मैंने भी। फिर सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती दो स्पिनर हो गए। सुनील नारायण इस मैच में मतलब कह सकते हो कि बल्लेबाजी से भी ये कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इसीलिए मैंने अपना वाइस कैप्टन इन्हें किया है। लेकिन हाँ, इनकी बल्लेबाजी क्रम क्या रहेगा वो थोड़ा सा देखने वाला होगा। प्लस माइनस पॉइंट इनका ये है कि ये जो ग्राउंड है वो पेसर के लिए थोड़ा अच्छा नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ की बाउंड्रीज थोड़ी सी छोटी है तो लंबे चौके छक्के मिलते हैं। तो क्या सुनील नारायण को विकेट मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा? लेकिन सुनील नारायण बहुत ही दिग्गज गेंदबाज है, बहुत ही कमाल के, इनको नॉलेज, इनको पता है कि कौन से ग्राउंड पर किस तरह की गेंदबाजी करनी है। तो सुनील नारायण कहीं ना कहीं हमारे लिए यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। तो आप देखोगे एक दो तीन चार पाँच छः गेंदबाज है केकेआर की टीम में और छः के छः को मैंने लिया है। बाकी तीनों ये बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं और कहीं ना कहीं ये पॉइंट देकर जाते हैं। तो आप बात करें यहाँ से, न तो लोग टीम साउथी को ले रहे हैं, न शिवम मावी को ले रहे हैं, न वरुण चक्रवर्ती को। हालांकि तीनों के तीनों विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं। टीम साउथी तो बहुत बड़े प्लेयर है, आप सभी जानते हो। वरुण चक्रवर्ती लास्ट सीजन में कमाल किया था और शिवम मावी भी जब भी खेलते हैं विकेट चटकाते हैं। आप देखोगे रविंद्र जडेजा को मैंने लिया क्योंकि गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी से भी ये कंट्रीब्यूट करते। अब आप देखोगे इस टीम में मेरे पास मेन गेंदबाज है, टीम के मेन गेंदबाज है तो मैंने टॉप ऑर्डर यहाँ पर मिस किया है, वो किया है सीएसके का। अब आप देखोगे जो मिडिल ऑर्डर है, रॉबिन उथप्पा, अंबाती रायडू को लोग नहीं लेंगे, रॉबिन उथप्पा को भी लोग नहीं ले रहे और एम एस धोनी को भी। अब टॉप ऑर्डर जल्दी आउट होगा तो इन पर रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी रन बनाने की, तो मतलब कहीं ना कहीं ये बल्लेबाजी ऑर्डर चल सकता है। यहाँ पर मैंने गेंदबाजों को नहीं लिया है सीएसके के, लेकिन ध्यान रखना फ्रेंड्स, फैन टू प्ले पर आप दो बल्लेबाज भी लेकर चल सकते हो। तो आप एक काम कर सकते हो, रॉबिन उथप्पा अंबाती रायडू की जगह एक गेंदबाज और बढ़ा सकते हो या फिर एक ऑलराउंडर आप यहाँ पर और बढ़ा सकते हो। ये जो मैंने कॉम्बिनेशन बताया वो किसी भी ऐप पर आप कर सकते हो, इसीलिए ये कॉम्बिनेशन मैंने आप पर बताया। फ्रेंड्स इस तरह के कॉम्बिनेशन बना सकते हो, इसमें आपको कुछ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी, इसमें आपको only captain vice captain change करनी है। एक ये कॉम्बिनेशन बन गया, इसमें आप कैप्टन वेंकटेश अय्यर को कीजिए, वाइस कैप्टन आप कीजिए आंद्रे रसेल को, या आप कैप्टन वेंकटेश अय्यर को कीजिए, वाइस कैप्टन आप कीजिए शिवम मावी को। इस तरह के आप कॉम्बिनेशन बनाइए। और स्मॉल लीग्स वगैरह, मतलब जो ग्रैंड लीग की टीम है, लेकिन हाँ स्मॉल लीग जो होती है सौ मेंबर की जो स्मॉल लीग्स वगैरह होती है, जो हम कहते हैं कि मिनी ग्रैंड लीग वगैरह कहते हैं, तो उसे आप ज्वाइन कीजिए, वो भी आपके लिए फायदेमंद हो सकती है। बाकी फ्रेंड्स कहीं भी इन्वेस्ट कर, आप सभी को पता है इस खेल में वित्तीय जोखिम होता है, तो आप उतना ही रिस्क लें जितना आप ले सकते हो, उतना ही इन्वेस्ट करें जितना आप कर सकते हो।
ठीक है फ्रेंड्स, तो इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। बाकी टेलीग्राम से जुड़ जाना, फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी। कोई प्लेयर नहीं खेलता, क्या कॉम्बिनेशन होंगे वो सब मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है, टेलीग्राम की जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको ज्वाइन करना है। टेलीग्राम हमारा मनी गुरुजी के नाम से, चलो मैं एक बार झलक दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स टेलीग्राम आप देख सकते हो करीब करीब एक लाख पचास हज़ार रुपये के गिव अवे मैंने ऑलरेडी यहाँ पर पोस्ट कर दिए हैं और बीस हज़ार रुपये के गिव अवे वीडियो में आपको बता दूं एक लाख सत्तर हज़ार। बाकी आप देखोगे गिव अवे मतलब फ्री एंट्री, फ्री एंट्री में आप फ्री में खेलकर आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। किसी प्रकार का कहीं भी एक रुपया आपको नहीं देना है। ये टेलीग्राम है, टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से अड़तीस हज़ार पाँच सौ यूजर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना, काफ़ी फ्रॉड बंदे जिन्होंने पूरा टेलीग्राम मेरा कॉपी किया हुआ है। लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, तो जल्दी से जाइए और डायरेक्टली हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए। बहुत सारे गिव अवे हैं, बिल्कुल फ्री में खेलिए, मजे लीजिए मैच के। बाकी कोई भी कुछ भी पूछना हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हो, कुछ भी बताना चाहते हो तो कमेंट में आप हमें बता सकते हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you very much.